क्या भारत को मिला है सबसे आसान ग्रूप पाकिस्तान भी है शामिल समझे कितनी मुश्किल होगी रहा। भारत को वर्ड कप में ग्रूप A में रखा गया है जिसमें पाकिस्तान भी मौजूद है जानिए ये ग्रूप भारते टीन के लिए कितना कठिन ये आसान रह सकता है। 2007 में T20 वर्ड कप की शुरुआत की गई थी जिसे भारत ने जीता था आज तक T20 क्रिकेट के त्यास में आठ विश्व कप टूनामेंट हुए हैं और 6 अलग अलग देश टॉफी जीतने में काम्याब रहे हैं। अब दुनिया की नज़रें 2026 T20 वर्ड कप पर हैं जिसका आयोजन बेस्ट इंडीज और USA में होना है। टॉर्नमेंट में 20 टीम हैं जिनने 5-5 टीमों के 4 ग्रूप में बाता गिया है। भारत की बात करें तो उससे ग्रूप A में जगा दी गई है जिसमें टीम इंडिया के अलावा एक और पूर्व चैंपियन टीम मौजूद है। क्रिकेट फ्रेमी ये जरूर जानना चाह रहे होंगे कि आखिर भारत का ग्रूप कितना आसान या कितना कठिन रह सकता है। आयलेंड को उलट फेर करने में महारत हासल है। वो आयलेंड ही है जिसने हाल ही में 3 T20 मैचों की सीरीज के दोरान 5 विकेट से रौन दिया था। आयलेंड का उलट फेर का पुराना इतिहास रहा है क्योंकि 2011 वंडे क्रिकेट वर्ड कप में उसने 3 विकेट से इंगलेंड को हराकर क्रिकेट जगत में संसनी फैला दे थी गुरूप की अन्य दो टीम USA और कराड़ा शायद ज्यादा टकड ना दे पाएं। मगर ये वर्ड कप है और सब यहां जीत नहीं आते हैं। उन बातों को ज्यादा दिन नहीं बीते हैं जब USA ने बंगलादेश को 5 विकेट से हराया था। कब कब होने हैं भारत के मैच। भारत अपना पहला मैच 5 जून को आयलेंड के साथ खिलेगा। उसके चार दिन बाद 9 जून को भारत पाकिस्तान महा मुकाबला होना है। मेजबन USA के साथ भारती टीम की भिडंत 12 जून को होगी और ग्रूप स्टीज में भारत का आखरी मैच 15 जून को कनाडा से हुगा। झाल से हुगा।